हेलो स्टूडेंट्स, ये आपका पार्ट ट्वेल्व वीडियो इस चैप्टर का। पार्ट ट्वेल्व वीडियो में प्रश्नावली थ्री डी पे है और क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है। कह रहा है निम्नलिखित आव्यूहों के व्युत्क्रम यदि उनका अस्तित्व है तो प्रारंभिक रूपांतरण के प्रयोग से ज्ञात कीजिए। तो मैंने पिछले वीडियो में आपको प्रारंभिक रूपांतरण के बारे में बहुत ही अच्छे तरीके से बता दिया है और बत-, यह भी बताया है कि प्रारंभिक रूपांतरण द्वारा किसी वर्ग आव्यूह का व्युत्क्रम यानी प्रतिलोम हम कैसे निकालते हैं। तो चलिए पहला नंबर क्वेश्चन से शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग मान लेंगे इसे एक आव्यूह के रूप में, संकेत के रूप में ए बराबर में मान लेते हैं। यहाँ दिया है one minus one two three. अब इसके बाद क्या करेंगे, तो हम लोग ए इक्वल टू में आई ए ले लेंगे, ठीक है। तो यहाँ आव्यूह ए आपका दो कोटि का है, तो यहाँ भी आइडेंटिटी मैट्रिक्स क्या होगा, दो कोटि का ही होगा, ठीक है। ये हम लोग ऐसे मान लेंगे। हमें पता है कि आइडेंटिटी मैट्रिक्स में किसी आव्यूह ए से गुना करने पर पुनः वही आव्यूह आ जाता है। तो एल एच एस में इस ए का मान रखेंगे जो दिया हुआ है one minus one two three, और आर एच एस में आपका आइडेंटिटी मैट्रिक्स का मान रखेंगे वन जीरो जीरो वन, ठीक है। अब क्या करेंगे, यहाँ पर प्रारंभिक रूपांतरण है ना, एलिमेंट्री ऑपरेशन जो हमने देखे थे उनका प्रयोग यहाँ पे हम लोग करने वाले हैं। तो देखिए हमें क्या करना होगा, इसको ट्रांसफॉर्म करना होगा एक आइडेंटिटी मैट्रिक्स में। तो यहाँ पे वन है और आइडेंटिटी मैट्रिक्स में यहाँ वन ही ना होता है, यहाँ पे जीरो चाहिए हमें, यहाँ जीरो चाहिए ना, तो ये आपका कौन सा आपका are to है, तो are to के जगह पर लिखेंगे, are to के प्लेस पर R two minus two R one. देख लो अगर इसमें टू से गुना करके इसमें से घटा लेंगे तो आपका यहाँ जीरो आ जाएगा ना। हमें क्या करना है, इसे आइडेंटिटी मैट्रिक्स में कन्वर्ट करना है। चलिए तो आर वन तो वैसे ही रहेगा, वन माइनस वन, यहाँ पर इधर भी वही वन जीरो। अब देखिए यहाँ पे हमें चेंज करना है are to यानी कि two minus two into R one का, आर वन का एलिमेंट यहाँ पे वन है, तो यहाँ सॉल्व करके करेंगे तो जीरो आ जाएगा। चलिए थ्री माइनस टू इंटू ये माइनस का वन, ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तीन दो पाँच आ जाएगा, यहाँ पे पाँच आ जाएगा। फिर इस तरह यहाँ भी वही करेंगे, zero minus two into one minus का टू माइनस का टू, ठीक है। फिर यहाँ one minus two into zero यानी प्लस का वन आ जाएगा, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे क्या लाना है, वन लाना है। वन लाना है तो हम लोग क्या करेंगे, are to के प्लेस पर one by five R two, इसमें वन बाई फाइव से इंटू कर देते हैं are to में, तो यहाँ वन आ जाएगा। हमें बस क्या करना है, जितने भी आपको मैंने एलिमेंट्री ऑपरेशन बताए थे, तो हम लोग को पता है कि या तो केवल रॉ वाले का प्रयोग करेंगे या तो सिर्फ कॉलम वाले का प्रयोग करेंगे। प्रत्येक क्वेश्चन के लिए किसी में रॉ वाले जितने तीन एलिमेंट्री ऑपरेशन थे है ना, उनका प्रयोग करेंगे या फिर सिर्फ कॉलम वाले का प्रयोग करेंगे, दोनों को एक साथ नहीं मिक्स करेंगे किसी भी क्वेश्चन में, ठीक है।
One minus one zero one, ठीक है। तो इसमें हमने वन बाई फाइव से मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो जीरो में होगा तो जीरो ही, इसमें वन बाई फाइव से मल्टीप्लाई होगा तो ये वन हो जाएगा। चलिए इधर भी इंटू करना है, वन जीरो, यहाँ पे माइनस का टू बाई फाइव और यहाँ पर one by five, one by five से मल्टीप्लाई हो गया। अब देखिए सब कोई ठीक हो गया, बस यहाँ पे हमें जीरो चाहिए, तो ये आर वन है, आर वन का एलिमेंट है, तो आर वन की जगह पे R one plus R two कर देते हैं, क्योंकि इसमें ये ऐड होगा तो जीरो हो जाएगा और यहाँ पे भी कोई चेंज नहीं आएगा। मैं ऐसा नहीं है कि एक को सुधार करने के चक्कर में दूसरा भी गड़बड़ हो जाए, ये भी ध्यान रखना होगा, ठीक है। चलिए हमें are to को कोई छेड़छाड़ नहीं करना, आर वन के प्लेस पे R one plus R two, one और जीरो जोड़ेंगे तो आपका वन ही आएगा और माइनस वन और वन जोड़ेंगे तो आपका जीरो हो जाएगा। चलिए यहाँ पर आपका are to वैसे ही रहेगा, यहाँ पे इसको और इसको ऐड करके लिखना है, आर वन are to को ऐड करके आर वन के प्लेस पे लिखना है, तो ऐड करेंगे तो यहाँ पे थ्री बाई फाइव आ जाएगा और यहाँ पे वन बाई फाइव। तो यहाँ से देखो यह आपका एक आइडेंटिटी मैट्रिक्स हो गया और इधर आपका आ गया three by five, one by five, minus two by five, one by five. अब यह ए जो है इधर आके इधर आएगा तो ये ए इनवर्स हो जाएगा, और ए इनवर्स में आइडेंटिटी मैट्रिक्स इंटू होगा तो ए इनवर्स ही आएगा ना जी। तो हमने यहाँ पे व्युत्क्रम आव्यूह निकाल नहीं लिया ए का, three by five, one by five, minus two by five, one by five, ठीक है, क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए अब इसका टू नंबर देखते हैं। हम लोग यहाँ भी मान लेंगे, मान ए इक्वल टू में टू वन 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 और फिर क्या लिखेंगे, ए इक्वल टू में आई ए, ठीक है, ये हम लोग यहाँ मान लेंगे, ये होता ही है। चलिए एल एच एस में ए का मान रखेंगे टू वन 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 और यहाँ पे आइडेंटिटी मैट्रिक्स का। चलिए यहाँ पे अब प्रारंभिक रूपांतरण का प्रयोग करेंगे। यहाँ पे हमें क्या चाहिए, यहाँ हमें वन चाहिए, तो आर वन के प्लेस पे R one minus R two कर दे तो काम हो जाएगा। देख लो इसमें इसमें घटा देंगे वन, इसमें इसमें घटाएंगे जीरो, बाकी तो एलिमेंट वही रहेंगे ना are to वाले। यहाँ पे भी वन माइनस वन, ठीक है, R one minus R two करना था ना जी, आर वन के एलिमेंट में से are to के संगत एलिमेंट में से घटा देना था। अब देखिए यहाँ हमें बस सब जीरो लाना है, बाकी सब कुछ इसमें ठीक हो गया। तो आर टू है तो हम लोग लिख देते हैं are to के जगह R two minus R one, R two में से आर वन को घटाएंगे तो यहाँ जीरो आ जाएगा और इसमें भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा। चलिए तो अब यही वाला ऑपरेशन यहाँ कर देते हैं, देखते हैं आर वन वैसे ही रहेंगे एलिमेंट उसके, इसमें से इसको घटाएंगे तो जीरो, यहाँ पर वन में से जीरो घटाएंगे तो वन ही रहेगा। इधर हम लोग करते हैं ये आपका आर वन वाले एलिमेंट वैसे ही रहेंगे। अच्छा, जीरो में से जीरो में से वन घटाएंगे माइनस का वन, और वन में से माइनस वन घटाएंगे तो टू आ जाएगा। वन में से माइनस वन घटाएंगे माइनस में प्लस हो जाएगा ना, तो ये आपका आइडेंटिटी मैट्रिक्स आ गया। ये आके इधर गुना करेगा तो आपका क्या हो जाएगा, ए इनवर्स ही होगा, ये आइडेंटिटी मैट्रिक्स है और ये आके इधर इंटू करेगा तो ये ए इधर आके ए इनवर्स हो जाएगा, तो ये हमारा ए का इनवर्स नहीं आ गया। One minus one minus one two, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। या हम ऐसे भी सोच सकते हैं ना कि यह एक मैट्रिक्स है जिसमें हम लोग ए से गुना कर रहे हैं तो आइडेंटिटी मैट्रिक्स आ रहा है, यानी कि यह वाला इसका इनवर्स है, ऐसे भी हम लोग कह सकते हैं। चलिए अब इसका थर्ड नंबर देखिए, यहाँ पे भी हम लोग मान लेते हैं, माना ए इक्वल टू में वन थ्री टू सेवन, ठीक है। अब इसके बाद देखिए ए इक्वल टू में आई ए ले लेंगे, एल एच एस में ए क्या वैल्यू रखते हैं वन थ्री टू सेवन और आर एच एस में आइडेंटिटी मैट्रिक्स का वन जीरो जीरो वन, ठीक है। अब यहाँ पे हम लोग एलिमेंट्री ऑपरेशन करते हैं फिर तो यहाँ वन चाहिए वन है, यहाँ पे जीरो चाहिए ना, तो are to के प्लेस पे R two minus two R one करते हैं, इसमें दो से गुना करके इनमें से घटा देते हैं तो यहाँ पे जीरो आ जाएगा, है ना। चलिए वन थ्री ये तो ऐसे ही रहेगा, यहाँ भी उसी तरह से वन जीरो ऐसे ही रहेगा। हम लोग are to यानी कि two minus two into R one one, तो यहाँ जीरो आ जाएगा। फिर यहाँ पे देखो seven minus two into three, तो टू थ्री जा सिक्स घट के वन आ जाएगा। चलिए यहाँ पे zero minus two into one minus का टू आ जाएगा और यहाँ पे वन ही आएगा। चलिए अब देखिए ये भी ठीक हो गया। हमें अब यहाँ पर सिर्फ क्या चाहिए, जीरो चाहिए। तो ये आर वन का एलिमेंट है तो आर वन की जगह पर हम लोग लिख सकते हैं R one minus three R two, ठीक है। तो are to वैसे ही रहेगा, हम लोग आर वन में बस चेंज करने वाले हैं। आर वन में से थ्री are to, इसमें तीन से इंटू करके इसमें से घटाएंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि ये तो जीरो है, जीरो में थ्री से इंटू होगा जीरो, वन में से घटा लेंगे तो वन ही आएगा। और यहाँ इसमें थ्री से इंटू करके इसमें से घटाएंगे तो आपका जीरो। चलिए यहाँ से आर वन यानी one minus three into R two यानी माइनस टू, तो ये माइनस माइनस प्लस सेवन आ जाएगा ना, यहाँ zero minus three into one minus का थ्री आ जाएगा और बाकी ये दोनों तो वैसे ही रहेंगे। तो यहाँ से हम लोग लिख सकते हैं कि ए का इनवर्स जो आ गया आइडेंटिटी हो गया ना जी, तो ए का इनवर्स क्या हो गया, ये हो गया seven minus three minus two one, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। चलते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर चार देखिए, चार नंबर में देखिए ए इक्वल टू में दिया हुआ है टू थ्री फाइव सेवन, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे क्या कर लेंगे, ये हम लोग मान लिए हैं, ठीक है। अब देखिए ए इक्वल टू में आई ए ले लेंगे, एल एच एस में ए का वैल्यू रखते हैं टू थ्री फाइव सेवन और इधर रख देते हैं आइडेंटिटी मैट्रिक्स का वन जीरो जीरो वन और इंटू ए। अब इसे ट्रांसफॉर्म करना आइडेंटिटी में ना जी, तो अब देखिए हम लोग क्या करते हैं यहाँ पर, यहाँ पर देखिए हमें वन चाहिए, वन चाहिए तो यहाँ पे सबसे बेहतर तरीका क्या है वन लाने के लिए? सबसे अच्छा तरीका है कि हम लोग पहले इंटरचेंज कर देते हैं आर वन are to को, इससे फायदा आगे चल के हमको होगा। देखिए इसको इधर और इसको इधर, आर वन की जगह are to को, are to की जगह आर वन को, तो ये फाइव सेवन ऊपर चल जाएगा, टू थ्री नीचे आ जाएगा। अब आप सोच रहे हो कि सर ऐसा क्यों किया, अभी आपको पता चल जाएगा यहाँ पे मैंने ऐसा क्यों किया। चलिए अब देखिए यहाँ पे हम लोग अब आसानी से वन ला सकते हैं। आर वन की जगह R one minus two R two, इसमें टू से इंटू करके इसमें से घटाएंगे तो वन नहीं आ जाएगा, तो इसीलिए मैंने ऐसा किया। Are to वैसे ही रहेगा, इसमें कोई छेड़छाड़ नहीं होगी। आर वन के प्लेस में हमें क्या करना है, आर वन में से टू are to, इसमें टू से इंटू करके इसमें घटाएंगे तो वन आ जाएगा, इसमें टू से इंटू करके इसमें से घटाएंगे तो यहाँ भी वन आ जाएगा, इसमें टू से इंटू करके इसमें से घटाएंगे तो माइनस का टू आएगा, इसमें टू से इंटू करेंगे जीरो, वन में से जीरो घटाएंगे आपका वन ही आएगा। ठीक है, चलिए अब आगे देखिए, यहाँ पे हमें जीरो चाहिए तो ये आपका क्या है, ये आपका है are to का एलिमेंट, तो R two minus two R one कर देते हैं, इसमें टू से इंटू करके इसमें घटा लेते हैं। चलिए देखते हैं, आर वन वैसे ही रहेगा, यहाँ पे भी आर वन का एलिमेंट वैसे ही रह जाएगा। अब हमें छेड़छाड़ करना है are to में, तो ये देखिए इसमें दो से इंटू करके इसमें से घटाएंगे ना, are to यानी ये are to के एलिमेंट है, R two minus two R one, तो इसमें टू से इंटू करके इसमें घटाएंगे तो जीरो, इसमें टू से इंटू करके इसमें से घटाएंगे तो आपका वन। ठीक है, यहाँ भी देखो इस इसमें टू से इंटू करेंगे और वन में से घटाएंगे, वन में से घटाएंगे टू से इंटू करके किसको, माइनस टू को, तो फाइव आ जाएगा। ठीक है, अब इसमें टू से इंटू करेंगे और जीरो में से घटाएंगे तो माइनस का टू आ जाएगा, यही ना होगा जी। चलिए अब देखते हैं आगे, यहाँ पे बस अब हमें जीरो चाहिए तो आर वन के प्लेस का एलिमेंट है, तो आर वन के जगह R one minus R two, तो ये वन में से जीरो घटाएंगे वन, वन में से वन घटाएंगे जीरो, और बाकी तो ये ऐसे ही रहेंगे are to वाले एलिमेंट। यहाँ भी उसी तरह से इसमें घटाएंगे माइनस का सेवन प्लस का थ्री, फाइव माइनस टू, तो यहाँ से हमारा ए इनवर्स नहीं आ गया क्योंकि ये आइडेंटिटी मैट्रिक्स आ गया, तो ये ए इनवर्स क्या हो गया, minus seven three five minus का टू। क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। चलिए अब इसका फाइव नंबर देखते हैं। हम लोग इसमें सारे क्वेश्चन को देखेंगे, कोई क्वेश्चन नहीं छोड़ने वाले हैं। माना ए इक्वल टू में दिया है हमारे पास टू वन सेवन फोर, ठीक है। अब यहाँ पे ए इक्वल टू आई ए ले लेना है हमें, एल एच एस में ए का वैल्यू रख देते हैं टू वन सेवन फोर और इधर आइडेंटिटी मैट्रिक्स का वन जीरो जीरो वन, ठीक है। यहाँ पे भी हम लोग देखो सबसे पहला काम क्या होगा, यहाँ आर वन are to को इंटरचेंज कर लेते हैं। इससे देखो आगे चल के हमको फायदा होगा, जैसे हमने पिछले क्वेश्चन में देखा था सेवन फोर टू वन, यहाँ वन जीरो वन हो जाएगा, ज़ीरो वन वन ज़ीरो, यहाँ भी इंटरचेंज करना होगा ना जी। चलिए आर वन are to को अब देखिए यहाँ पे हमें लाना है वन, तो हम आर वन के प्लेस पर लिख सकते हैं R one minus three R two, इसमें थ्री से इंटू कर देंगे और इसमें से घटा देंगे तो वन नहीं आ जाएगा जी। चलिए देखते हैं, तो देखो अब इसमें थ्री से इंटू करोगे सिक्स, और सिक्स सेवन में से सिक्स घटेगा आपका वन आ जाएगा। यहाँ पे थ्री से इंटू करोगे ये थ्री होगा और फोर में से थ्री घटेगा आपका वन आ जाएगा। चलिए इधर भी उसी तरह से करेंगे, इसमें थ्री से इंटू करके इनमें से घटाना है। चलिए तो इसमें थ्री से इंटू करोगे तो ये थ्री आ जाएगा, जीरो में से थ्री घटाएंगे ठीक है तो माइनस का थ्री हो जाएगा। चलिए यहाँ वन ही होगा, वन जीरो। अब देखो इसके बाद यहाँ पे भाई हमें क्या चाहिए, यहाँ पे हमें जीरो चाहिए, तो ये are to है, are to का एलिमेंट है तो are to में से टू are one कर देते हैं। चलिए देखते हैं, इसमें टू से इंटू करके इसमें घटा लेंगे, आर वन वाले एलिमेंट वही रहेंगे, जीरो आएगा। अच्छा इसमें टू से इंटू करके इसमें घटाएंगे, ध्यान से देखो, यानी कि वन में से are to, sorry sorry यहाँ पे देखो are to के जगह पर R two minus two R one हमने किया ना जी, तो यहाँ वन माइनस का टू इंटू वन, तो ये क्या आ जाएगा, माइनस का वन आ जाएगा, समझे ना, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए यहाँ भी वही काम करते हैं, आर वन वाले एलिमेंट आपके वही रहेंगे, are to में ही हमें चेंज करना है, वन में से घटा लेना है इस are to के एलिमेंट में से, टू इंटू में माइनस थ्री, तो ये माइनस माइनस प्लस सेवन आ जाएगा, और फिर यहाँ पे भी zero minus two into one minus का टू आ जाएगा, ठीक है। जहाँ ना समझ में आए ना ऐसे लिख के भी समझ सकते हो। अब देखिए यहाँ पे भाई मुझे क्या करना है ना, यहाँ से ये माइनस हटाना है, यही लफड़ा आ जा रहा है। Are to की जगह यहाँ प्लस में होता है ना जी, तो माइनस वन से इंटू कर देते हैं are to में, माइनस वन से इंटू करने पे देखो क्या होगा, वन वन जीरो प्लस का वन हो जाएगा, समझ गए ना, माइनस वन से इंटू कर रहे हैं तो या माइनस थ्री वन माइनस का सेवन प्लस का टू, इसमें भी माइनस वन से इंटू हो गया। अब देखो भाई यहाँ पे हमें सिर्फ जीरो लाना है, आर वन के प्लेस पर R one minus R two कर देंगे तो नहीं काम बन जाएगा। चलिए यही कर देते हैं, तो वन जीरो जीरो वन यहाँ आइडेंटिटी आ गया। चलिए यहाँ भी हम लोग घटा देते हैं, आर वन के प्लेस पे R one minus R two, तो माइनस थ्री में से माइनस सेवन घटाएंगे प्लस का फोर, और यहाँ पर वन में से टू घटा देंगे तो माइनस का वन, ठीक है, और माइनस सेवन टू, तो ये आपका आइडेंटिटी आ चुका है। तो यहाँ से हमारा ए का इनवर्स क्या हो जाएगा, ए का इनवर्स हो जाएगा four minus one minus seven two, ये आपका इनवर्स निकालिए। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए, उसी टाइप का क्वेश्चन है, हम यहाँ भी इसे ए मान लेंगे मान लेंगे ए इक्वल टू दिया है आपका टू फाइव वन थ्री, ठीक है। अब ए इक्वल टू में उसी तरह से हम लोग आइडेंटिटी इंटू ए ले लेंगे, एल एच एस में ए का वैल्यू टू फाइव वन थ्री और इधर आइडेंटिटी मैट्रिक्स का वन जीरो जीरो वन। चलिए अब इसे सॉल्व करते हैं। तो हमें क्या करना है, यहाँ पे वन लाना है पहले, तो आर वन के प्लेस पे R one minus R two कर देंगे तो काम बन जाएगा ना जी, यहाँ पे आ जाएगा कि नहीं। चलिए देखते हैं पहले, तो यहाँ घटाएंगे तो घटाएंगे तो यहाँ वन और यहाँ घटाएंगे तो टू, यहाँ पे उसी तरह से करेंगे one minus one zero one. अब यहाँ पे हमें जीरो लाना है तो are to के प्लेस पे R two minus R one कर दे तो काम बन जाएगा, ये घटेगा तो जीरो आ जाएगा, वन टू यहाँ पे जीरो और यहाँ हो जाएगा प्लस का वन, इसमें से इसको घटाएंगे ना। चलिए यहाँ भी वही काम करते हैं, घटाते हैं are to में से आर वन को, तो आर वन वाला तो एलिमेंट वैसे ही रहेगा, are to में ना, are to के प्लेस पे करना है R two minus R one यानी माइनस वन, और इसमें से इसको घटाएंगे तो प्लस का टू हो जाएगा। अब देखिए सब तो ठीक हो गया भाई, यहाँ पे हमें जीरो लाना है, आर आर वन के प्लेस पे रखेंगे, आर वन का एलिमेंट है वह, तो आर वन के आर वन की जगह पे R one minus two R two, इसमें टू से इंटू करके इसमें से घटा लेंगे तो वहाँ जीरो आ जाएगा, और यहाँ पे भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि जीरो में दो से गुना होगा जीरो होगा, वन में से घटाएंगे तो वन ही आ जाएगा, तो यहाँ वन, यहाँ जीरो आ जाएगा, यहाँ पे जीरो और फिर वन। इधर भी वही काम करते हैं, यहाँ पे इसमें देख लो आर वन का एलिमेंट है one minus two into R two minus one, minus minus plus हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है, तो थ्री आ जाएगा। चलिए minus one minus two into R two का एलिमेंट माइनस फाइव आ जाएगा, ये इधर आ जाएगा तो आपका ए इनवर्स निकल जाएगा क्योंकि ये आइडेंटिटी है। ए इनवर्स क्या आ गया आपका three minus five minus one two. Clear है, कोई दिक्कत नहीं है। इसका हम लोग सेवन नंबर देखते हैं। हम यहाँ पे मान लेंगे कि माना ए इक्वल टू में दिया हुआ है थ्री वन फाइव टू, ठीक है। अब देखो अब मैं क्या कर रहा हूँ, ए इक्वल टू में आई ए ले लेंगे, एल एच एस में ए का वैल्यू रखते हैं थ्री वन फाइव टू और इधर आइडेंटिटी मैट्रिक्स का वन जीरो जीरो वन, ठीक है। अब देखो मुझे यहाँ एलिमेंट्री ऑपरेशंस करके, एलिमेंट्री ट्रांसफॉर्मेशन करके मुझे क्या लाना होगा, इस आइडेंटिटी मैट्रिक्स में लाना होगा। चलिए तो अब मैं यहाँ पे देखो क्या करता हूँ, मैं सबसे पहला काम करता हूँ कि आर वन में टू आर वन कर देता हूँ, मैं आर वन में टू से इंटू कर दे रहा हूँ। अब ऐसा क्यों कर रहा हूँ अभी आपको समझ में आ जाएगा। इसमें टू से इंटू करूँगा तो यहाँ पे सिक्स, यहाँ टू, ये फाइव टू ऐसे ही रहेगा, यहाँ टू जीरो जीरो वन, ठीक है। अब देखो इससे फायदा क्या है, अब मैं इसमें से इसको घटा लूंगा तो यहाँ वन आ जाएगा, इसलिए ऐसा किया हूँ। आर वन की जगह पे R one minus R two, देखो अब कितना सिंपल से यहाँ बन जाएगा। तो यहाँ पर आ जाएगा आपका वन, यहाँ आ जाएगा जीरो, यहाँ फाइव टू, ठीक है, यहाँ पे टू, यहाँ माइनस वन, जीरो वन। चलिए अब इसके बाद देखो भाई, मुझे यहाँ पे लाना है जीरो ना, तो मैं are to के जगह पर R two minus five R one कर देता हूँ, वन जीरो, इधर आपका जो है टू माइनस वन ऐसे ही रहेगा। अब देखिए हमें क्या करना है, तो पाँच में से घटा लेना है फाइव इंटू आर वन, ये पाँच माइनस पाँच जीरो आ जाएगा, यहाँ पे टू ही होगा। यहाँ पे देखते हैं zero minus five into two, तो ये माइनस का दस हो जाएगा, और यहाँ one minus five into minus one, ध्यान से देखो तो माइनस प्लस सिक्स आ जाएगा ना, यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है, देख लो one minus five into minus one, तो यही आ जाएगा सिक्स। अब देखिए यहाँ पे हमें क्या लाना है, वन लाना है, तो हम लोग लिख देते हैं are to के प्लेस पर क्या करेंगे, one by two R two, ये वन बाई टू से इसमें मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो देखो इससे क्या हो जाएगा, वन जीरो जीरो वन, और इधर आ जाना है आपका two minus one minus five three, तो यहाँ से आपका ए इनवर्स आ जाएगा क्योंकि आइडेंटिटी हो गया, तो ए इनवर्स क्या हो जाएगा आपका two minus one minus five three. समझ गए, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। चलिए अब इसका आठ नंबर देखते हैं। आठ नंबर में भी मान लेंगे कि आव्यूह ए बराबर में दिया हुआ है हमारे पास फोर फाइव थ्री फोर, ठीक है, ये हम लोग यहाँ पर मान लेते हैं कि फोर फाइव थ्री फोर यहाँ ये दिया हुआ है आव्यूह, ठीक है, ये फाइव है आपका। चलिए अब इसके बाद क्या ले लेंगे, ए इक्वल टू में आइडेंटिटी इंटू ए। चलिए इधर फोर फाइव थ्री फोर और इधर आइडेंटिटी मैट्रिक्स का वैल्यू रख देंगे वन जीरो जीरो वन। चलिए अब यहाँ एलिमेंट्री ऑपरेशन करते हैं, तो पहले यहाँ वन लाना है, तो आर वन के प्लेस पर R one minus R two करेंगे तो वन वहाँ आ जाएगा। चलिए देखिए घटाएंगे यहाँ वन, यहाँ भी वन, थ्री फोर, यहाँ पे भी चलिए R one minus R two करना है तो यहाँ वन, यहाँ माइनस वन, जीरो वन, ठीक है। अब देखिए यहाँ हमें क्या लाना है, तो यहाँ पे हमें जीरो चाहिए, तो are to के प्लेस पर R two minus three R one, इसमें थ्री से इंटू करके इसमें घटा लेंगे तो यहाँ जीरो आ जाएगा। चलिए अब यही क्रिया यहाँ करते हैं, वन वन यहाँ पे हो जाएगा जीरो और फोर में से इसमें थ्री से इंटू करके घटा लेंगे तो वन। चलिए इधर भी वही चीज़, one minus one zero minus three into one, तो माइनस का थ्री आ जाएगा, और यहाँ पे one minus three into minus one, minus plus plus का फोर हो जाएगा यहाँ पे। अब चलिए सब कुछ तो ठीक हो गया, बस यहाँ पे हमें जीरो चाहिए, तो आर वन के प्लेस पे R one minus R two, चलिए करते हैं, One zero zero one, identity matrix आ गया इधर। हम लोग यहाँ भी वही करेंगे ऑपरेशन, आर वन में से are to घटाएंगे फोर, यहाँ पे घटाएंगे तो माइनस का फाइव माइनस थ्री फोर, तो यहाँ से हमारा ए का इनवर्स क्या आ गया, ये आइडेंटिटी हो गया तो ए इनवर्स क्या हो जाएगा four minus five minus three four. Clear है, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर इसका नाइन। यहाँ पे मान लेंगे, माना ए इक्वल टू में हमारे पास दिया हुआ है थ्री टेन टू सेवन, ये दिया हुआ है। चलिए अब इसके बाद क्या लिखेंगे, ए इक्वल टू में आइडेंटिटी इंटू ए। चलिए ए का वैल्यू इधर रखते हैं थ्री टेन टू सेवन और इधर आइडेंटिटी मैट्रिक्स का one zero zero one into A. चलिए अब सॉल्व करते हैं। यहाँ पर देखिए हमें वन चाहिए तो आर वन के जगह R one minus R two कर देंगे तो काम बन जाएगा यहाँ पर। चलिए यहाँ तो आपका क्या हो जाएगा वन और यहाँ पर आपका घट के आ जाएगा थ्री टू सेवन। यहाँ पर भी वही करेंगे R one minus R two तो वन माइनस वन जीरो वन। चलिए अब यहाँ पे हमें जीरो चाहिए तो are to के प्लेस पर R two minus two R one, इसमें टू से इंटू करके इसमें घटाएंगे तो हो जाएगा काम। चलिए वन थ्री, यहाँ टू में से घटा लेंगे टू आर वन तो यहाँ जीरो हो जाएगा। अच्छा इसमें टू से इंटू करके इसमें घटाएंगे तो वन आ जाएगा। चलिए इधर one minus one zero minus two into one तो आपका क्या हो जाएगा माइनस टू, और वन माइनस का टू इंटू माइनस वन तो प्लस का थ्री आ जाएगा यहाँ। अब यहाँ पे हमें बस जीरो लाना है तो ये आर वन है, आर वन का एलिमेंट है तो आर वन के प्लेस पे आर वन माइनस का थ्री are to हो जाएगा, तो यहाँ पे आ जाएगा वन जीरो जीरो वन। और इधर देखिए आर वन यानी one minus three into R two का वैल्यू माइनस टू, यहाँ सेवन आ जाएगा। चलिए यहाँ पे देखिए minus one minus three into में ये three, nine minus one minus ten हो जाएगा, माइनस टू थ्री। तो यहाँ से हमारा ए का इनवर्स नहीं निकल गया, तो ए का इनवर्स क्या आ गया सेवन माइनस का टेन माइनस टू थ्री, ये आपका ए का इनवर्स। चलिए अगला अब इसका टेन नंबर देख लेते हैं। यहाँ पे भी हम लोग मान लेंगे कि माना ए इक्वल टू में हमारे पास दिया है three minus one minus four two, ठीक है। अच्छा अब यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, ए इक्वल टू में आई ए ले लेंगे। इधर आप ए का वैल्यू रखो three minus one minus four two और इधर आइडेंटिटी मैट्रिक्स का वन जीरो जीरो वन। चलिए अब आगे इसे सॉल्व करते हैं। तो हमें यहाँ क्या करना है, यहाँ पे हमें आइडेंटिटी मैट्रिक्स में कन्वर्ट करना है, तो मैं यहाँ आर वन की जगह R one plus R two कर दूँ तो इससे क्या होगा, अब ऊपर माइनस वन आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ देखो ऐड करेंगे माइनस का वन, ऐड करेंगे यहाँ प्लस का वन, माइनस फोर टू, इधर देखिए अब उसी तरह से ऐड करना है, वन वन जीरो वन। अब देखिए इससे अब फायदा क्या होगा, यहाँ पे ये माइनस ही ना हटाना है भाई, तो मैं क्या करूँगा, आर वन के प्लेस पे माइनस का one R one minus one से इंटू कर देता हूँ, ठीक है। तो प्लस का वन यहाँ माइनस का वन चला जाएगा, minus four two minus one minus one zero one, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अब भाई मुझे यहाँ पे जीरो लाना है, तो ये are to है, are to का एलिमेंट है, R two plus four R one कर दें, समझ रहे हैं ना, इसमें चार से इंटू करेंगे तो प्लस का चार ए माइनस का जीरो हो जाएगा। चलिए तो आर वन का एलिमेंट हम लोग वैसे ही रख देते हैं, वन और माइनस वन जो भी है, वन माइनस वन, यहाँ पे जीरो आ जाएगा। अब देखो ये two plus four into minus one, तो है ना, यहाँ पे माइनस का कितना आ जाएगा, माइनस का टू आ जाएगा। चलिए यहाँ पर देखिए minus one minus one R two यानी कि zero plus four into minus one, तो माइनस का फोर हो जाएगा। अच्छा यहाँ पे देखो वन प्लस फोर इंटू में माइनस वन, तो ये माइनस का थ्री आ जाएगा। समझ रहे हैं ना बात को, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए यहाँ पे हमें क्या लाना है, तो यहाँ पे प्लस का वन लाना है। तो मैं एक काम करता हूँ, ये आपका are to का एलिमेंट है, मैं लिख देता हूँ are to के जगह पर minus one by two R two, minus one by two से इसमें मल्टीप्लाई कर देते हैं, समझे ना, तो प्लस का वन हो जाएगा, one minus one zero one. इधर देखते हैं क्या आता है, माइनस वन माइनस वन, यहाँ पे क्या होगा आपका टू हो जाएगा और यहाँ पे थ्री बाई टू हो जाएगा, समझे ना। अब देखो यहाँ पे बस हमें जीरो लाना है, तो ये लिख सकते हैं कि आर वन के प्लेस पर R one plus R two दोनों को जोड़ देंगे जीरो हो जाएगा। तो यहाँ वन, यहाँ जीरो, यहाँ जीरो, यहाँ वन, आइडेंटिटी मैट्रिक्स आ गया। यहाँ पे देखिए हमें आर वन are to को जोड़ना है, तो प्लस का वन, इसको इसको जोड़ेंगे तो आपका वन बाई टू हो जाएगा, ठीक है, टू और two, three by two, two और थ्री बाई टू, इसको सही से क्लीन लिख देता हूँ मैं। चलिए तो ये आइडेंटिटी आ गया, तो यहाँ से ए इनवर्स क्या हो गया, तो ए का इनवर्स हमारा निकल गया one, one by two, two, three by two, ये आपका ए का इनवर्स निकल के आ गया, समझ गए ना। अब इस वीडियो को हम लोग यहीं पे इन कर देते हैं, बचे हुए क्वेश्चन को नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। आपको हमारे तीन चैनलों को सब्सक्राइब करना होगा। पहला है PATH FINDER CLASSES Chhapra, दूसरा है आपका भारती भवन, भारती भवन रविकांत सर, रविकांत सर और तीसरा चैनल है रविकांत सर के नाम से। तीनों चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और इससे रिलेटेड वीडियो के लिए सीधे डिस्क्रिप्शन में जाएंगे और इससे रिलेटेड नोट्स के लिए गूगल पे जाकर सर्च करेंगे W W W dot Ravikant sir dot in और यहाँ जाकर आप सभी क्लासेस के नोट्स और उनके पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं और पढ़ भी सकते हैं। तो जल्दी से जाकर गूगल पे सर्च करिए W W W dot Ravikant sir dot in.